प्रेंट्स प्रेंट्स आज के इस नए एपसोर्ट में मैं आप सरी एकस्ट जागत करता हूं दोस्तो आज की वीडियो में जो नुश्का बताऊंगा उसकी मदद से आप अपने बालों को काला कर सकते हैं सुन्दर बना सकते हैं और चमकदार बना सकते हैं वो भी सिर्फ एक नुश्के की मदद से जी हां सिर्फ एक नुश्का तो यह बहुत फाइदमन्द है इसका कोई साइट एफ नहीं सौप पतिश्रत नैच्छल है तो आप बेफिक्र होके से इस्तमाल कर सकते हैं दूसरी बात दोस्तो नुश्का बहुत ही आसान है आप इसे घर बैठे अपनी किचन में बना सकते हैं तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं इस नए नुश्के को दोस्तो इस नुश्के के दौरान हमें सिर्फ दो चीज़ों की आवशकता है एक तो चाहिए हमें दोस्तो यह लैसून के करीब एक पुत्ती और हमें दूसर चाहिए जैतूं का तेल दोस्तो दोनों ही चीज़े बालों के लिए बहुत वर्दान का काम करती हैं इसमें बालों को इससे प्रोशन तत्व मिलते हैं और आपके बाल की जो रंगत है वो अलग ही दिखती है इसके इसके इस्तमा कैसे करना है दोस्तो सबसे पहले हमें इस लैसून को बारिक पेस्ट बना लेना है जिहां इस लैसून का बारिक पेस्ट बना ले और इस लैसून के बारिक पेस्ट को यानि इस एक पुत्ती के बारिक पेस्ट में करीब 3-4 समस मिलाएं जैतून का तेल दोस्तों इन दोनों बालों के जग्ट कवर हो जाएं इसके बाद दोस्तों आप करीब 5-10 मिट तक मसाज करें और इसको अपने बालों में करीब आदे घंटे के लिए छोड़ दीजिए जी हाँ आदे घंटे के छोड़ने के बाद आपको अपने बालों को किसी भी हरवल सैंपू से अच्छे से व देखेंगे दोस्तों ना केवल इसे आपके बालों के रंगें सुधारेगा अगर आपके बालों के जो को समस्य है जूएं वगरा होती है वो भी बिल्कुल मिटाएगा देगा दोस्तों इन उसका बहुत असरदार है स्वाप पतिश्रत नाच्छल तो इसका कोई साइड जब तक आपको पर्मानेंट डिजर्ट ना मिले दोस्तों ये बहुत ही असरदार है आप इसे पहले वी बार के पहले ही हफ़ते के इस्तमाल से आप अपने बालों में बहुत इंप्रूव्मेंट देखेंगे दोस्तों ये थी फ्रैंक टिप आज की हमारी आपको पसंद आई हो तो यूँ ही हमाशाद बने रहें और आपने अपना समय दिया इसके लिए बहुत-बहुत भन्यवाद